नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और मस्त आपकी प्रिपरेशन स्टार्ट हो गई होगी एम पी सेट सी जी सेट की। आज हम चर्चा करेंगे जो आपका जो प्रथम प्रश्न पत्र है एम पी सेट का, उसके बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि मेरे बारे में कई साथियों के मैसेज आ रहे थे कि सर जो है क्या कैसे क्या सिलेबस रहेगा, किस बुक से प्रिपरेशन करें First Paper की, क्योंकि सेकंड की तो आप करवा दोगे, फर्स्ट के लिए भी कुछ गाइडेंस दे दीजिएगा। तो आज चर्चा करते हैं First Paper की। मेरे द्वारा एप्लीकेशन पर First Paper नहीं करवाया जाएगा, मैं बता देता हूँ, क्योंकि कुछ क्या है कि कोर्स परचेस करने पर ये सोच लेते हैं कि शायद दोनों पेपर करवा रहे होंगे। मेरे द्वारा एप्लीकेशन पर सिर्फ केमिकल साइंस का ही सिलेबस करवाया जाएगा, First Paper का नहीं करवाया जाएगा। एक बात ये, केमिकल साइंस का जो कोर्स है वो मैंने एप्लीकेशन पर लॉन्च कर दिया है। आज से वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर दिए हैं। वीडियो अपलोड होते रहेंगे और संबंधित वीडियो के जो पीडीएफ नोट्स हैं वो WhatsApp पर सेंड किए जाएंगे। सिलेबस तय शेड्यूल के अनुसार जल्दी हो जाएगा, दो या ढाई महीने में कंप्लीट हो जाएगा। ज़्यादा समय नहीं लगाएंगे क्योंकि आपको रिवाइज़ भी करना है और सारी प्रिपरेशन अच्छे से आपको करना है। मेरी तरफ से फुली हेल्प रहेगी, जो जो मटेरियल मेरी तरफ से देना रहेगा कि आपको जो है कितना क्या मटेरियल देना है जिससे आपका जो है सिलेक्शन फिक्स हो जाए। और मेरा मानना है कि इस बार जो है सेट में अगर ईमानदारी से मेरे साथ में अगर तैयारी करेंगे ईमानदारी से, तो फिर सिलेक्शन निश्चित होना है। अगर ईमानदारी नहीं रखी, बेईमानी कर ली थोड़ी बहुत, तो आपने आपके प्रति खुद के प्रति बेईमानी कर ली, तो फिर जो है वो आपको ही उसका जो है हर जाना भुगतना पड़ेगा। जैसे कि मैंने जो फर्स्ट ग्रेड में प्रिपरेशन करवाई थी, तो जिन लोगों ने पूरा तल्लीनता से पूरा ट्रस्ट रख के अच्छे से प्रिपरेशन करी थी, अच्छी मेहनत करी, जो जो मैं पीडीएफ भेजता था साथ के साथ में कंप्लीट कर लेते थे, वीडियो देख लेते थे और अच्छा रिस्पॉन्स आता था मेरे पास, तो उनका फर्स्ट ग्रेड में भी हुआ और सेट भी निकल गया था उसी सिलेबस से, उसी कोर्स से, फर्स्ट ग्रेड के कोर्स से। अब साहब इस बार जो है वो जो बचा हुआ जो कोर्स है वो भी सारा इसमें जो है इंक्लूड हो जाएगा और इस बार सिस्टमेटिक तरीके से सेट की प्रिपरेशन करने जा रहे हैं। तो लाइन लगा देंगे सेट के कैंडिडेट की सिलेक्शन की। बस ये है कि आप जो है मेरे साथ बने रहिएगा। अब मैं जो है First Paper के बारे में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि First Paper का भी जो हम सेट निकालेंगे साहब, बहुत सारे कैंडिडेट की सेट निकलवानी है, तो क्या First Paper की तैयारी के बिना सेट निकल सकती क्या? मैंने सब्जेक्ट बहुत अच्छा करवा दिया लेकिन First Paper में कमी रख ली तो फिर तो सिलेक्शन में कमी हो जाएगी ना। तो First Paper को भी उतना ही अहमियत देना जितना सब्जेक्ट को देना, मेरा ये मानना है। सब्जेक्ट तो मैं रोज़ मोटिवेट करेंगे, रोज़ हर वीडियो में मोटिवेशन है वैसे, और आपको अच्छा लगेगा। पीडीएफ देखोगे, वीडियो देखोगे, आपको एक अलग चीज़ हर वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा कि यार केमिस्ट्री में अभी तक अपनों ने यहाँ तक थे, अब यहाँ से यहाँ तक अपनों ने कुछ अलग चीज़ सीखी। अब First Paper का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। इसमें जो भी पार्ट है उनको भी आपको सिस्टमेटिक तरीके से करना पड़ेंगे। First Paper में क्या होता है कि अधिकतर जो बच्चे जो पिछड़ जाते हैं वो पिछड़ते हैं जिनकी गणित कमज़ोर है, तो मैथमेटिक्स और रीजनिंग वाले क्वेश्चन जो बनते हैं, डीआई वाले क्वेश्चन, इनमें प्रैक्टिस चाहिए साहब। समय की कमी हो जाती है, आपको भले नॉलेज हो, आपको सब कुछ निकालना है, परसेंटेज निकालना, लेकिन परसेंटेज कैसे निकाले फास्ट ट्रिक्स से, वो तरीका होना चाहिए। रीजनिंग कर रहे हो आप, आप उस रीजनिंग को करने में आप दस मिनट लगा दोगे, रीजनिंग को करने की भी आपकी प्रैक्टिस चाहिए, क्योंकि इससे रिलेटेड गणित, तर्क शक्ति और डीआई से, इनसे भी पच्चीस छब्बीस नंबर तो मतलब वन फोर्थ तो आपका सिलेबस में से इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अच्छे से आप जो है इनकी भी तैयारी कीजिएगा। इसके अलावा आपको लगता होगा ऐसा कि यार टीचिंग एप्टीट्यूड, शिक्षण अभिक्षमता से रिलेटेड ये तो अपन जो है ऐसे कर लेंगे, लेकिन इनमें जब अपन लॉजिक लगाते हैं, एमसीक्यूज लगाते हैं, तब ये देखते हैं कि यार ये क्वेश्चन तो अपन सोच क्या रहे थे और आंसर क्या है। तो जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आप जो आंसर है वही सोच पाओगे। अभी जो सोचोगे वो आंसर है नहीं है एक्चुअल में, वो चीज़ आप देखोगे। तो एक तो ये चीज़ ध्यान रखना आपको, और प्रैक्टिस करना। बहुत सारे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन बनेंगे, जैसे हायर एजुकेशन में के जो क्वेश्चन बनेंगे वो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन बनेंगे, वहाँ पे आपको कोई कॉन्सेप्ट काम में नहीं आ रहा, याद रखना है कि किसका क्या आंसर है भैया, कौन सी यूनिवर्सिटी कहाँ पे थी, कौन कौन सी क्या चीज़ है, कौन सी कौन चीज़ कहाँ पर है, दिल्ली में है ये विश्वविद्यालय या एमपी में है या भोपाल में, कहाँ पर कौन सा यूनिवर्सिटीज़ हैं, किसकी क्या क्या कंडीशंस हैं। और जो सूचना इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, यहाँ से भी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन बनेंगे, जैसे कंप्यूटर से रिलेटेड है, आपको मालूम होना चाहिए इनपुट आउटपुट डिवाइस कौन से क्या है क्वेश्चन है, इस तरीके से ढेर सारे क्वेश्चन बनेंगे वहाँ पर। अब जो है कॉन्सेप्ट वाले जो क्वेश्चन है, जो मैथमेटिकल वाले, ये तो कॉन्सेप्ट में प्रिपरेशन करोगे आप, प्रैक्टिस करोगे तभी जो कंप्लीट हो, हो गए ये। तो हर टॉपिक का लोग कहते हैं कि ये कर लो, वो छोड़ दो, ये कर दो, यहाँ पर सेट के एग्ज़ाम में मेरिट बनानी है तो कोई भी टॉपिक से समझौता नहीं कर सकते। हर टॉपिक को पूरी शिद्दत से करना है, ईमानदारी से करना है। मेरी बात समझे आप? हर टॉपिक के साथ में ईमानदारी रखना है और उस टॉपिक को इतने उसमें डूबते हुए उस टॉपिक को पूरा करना है। समय आपके पास कम है, चार महीने हैं और आपको जो है फर्स्ट और सेकंड दोनों पेपर करना है अच्छे से, तो समय की आपके पास कमी है। रिवीजन भी मस्ट होता है, नो रिवीजन नो डिवीज़न, आपने पढ़ लिया है लेकिन रिवीजन नहीं हुआ, एग्जाम में मिस हो गया, याद आ रहा था याद आ रहा था लेकिन भूल गए, और वही भूलने के कारण सिलेक्शन रुक जाता है। बहुत सारे कैंडिडेट वाकिफ होंगे इन चीज़ों से, क्योंकि एग्जाम दे ही रहे हो। किसी ने फर्स्ट ग्रेड की एग्जाम दी, मेरे पास फ़ोन आते हैं कि सर मेरे पाँच क्वेश्चन सर मेरे आते हुए गलत हो गए। बस यही तो मिस्टेक करी। आप क्यों चिंता में रहते हो, एग्जाम देते हो वहाँ पर? पीसफुल माइंड रखिए, आराम से, जो भी होगा देखा जाएगा। मेहनत अपनों ने अपनी ईमानदारी से करी है, अब जो होगा जो देखा जाएगा। अभी अभी कितनी भी रातें जग लो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उस टाइम पे अपन जो है आराम से सोएँगे एग्जाम के उस टाइम पर, आराम से देंगे उस टाइम पे पेपर, है ना। एग्जाम के दो चार दिन पहले बहुत पीसफुल हो जाना पड़ता है, उस टाइम पे टेंशन बिल्कुल नहीं रखना, अभी जितनी पढ़ाई करना हो कर लेना।
राज्य पात्रता परीक्षा सेट का जो है ये प्रश्न पत्र प्रथम है। और एक बार और कह दूँ, मेरे द्वारा सिर्फ ओनली किसकी तैयारी करवाई जा रही है, केमिस्ट्री की तैयारी करवाई जा रही है। और केमिस्ट्री की प्रिपरेशन जो है एप्लीकेशन पर करवाई जा रही है। एप्लीकेशन का नाम है Dhangar chemistry lectures pro, Dhangar chemistry lectures pro, pro ना प्रो लगेगा है ना, केमिस्ट्री लेक्चर्स प्रो नाम से जो है एप्लीकेशन है। बेंजीन रिंग बनी हुई उसमें दिख जाएगा आपको जो एप्लीकेशन है, उस पर आपको जो है पूरा केमिस्ट्री का सेट का सिलेबस करवाया जाएगा। एमपी वाले भी कर सकते हैं, सीजी वाले भी कर सकते हैं, छत्तीसगढ़ वाले भी उस कोर्स को ले सकते हैं। रिकॉर्डेड वीडियो मिलेंगे सिस्टमेटिक तरीके से, और जो पीडीएफ नोट्स हैं वो WhatsApp पर एक ब्रॉडकास्ट ग्रुप बनाया जाएगा मेरे द्वारा, और ब्रॉडकास्ट ग्रुप में नंबर सेव कर लीजिएगा तो ब्रॉडकास्ट ग्रुप में एक को भेजूंगा, ब्रॉडकास्ट ग्रुप में सभी को चला जाता है मैसेज वगैरह। तो जैसे ही वीडियो अपलोड होगा यहाँ पर आपके पास पीडीएफ आ जाएगी सिस्टमेटिक तरीके से। उस पीडीएफ के आप प्रिंट आउट निकलवा के सिस्टमेटिक तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हो। उस प्रिंट आउट को प्रिंट आउट को अच्छा सा हाईलाइट जहाँ जहाँ ऐसा लगे हाँ मैं बताता रहूँगा तो वो हाईलाइट करते हुए कि यहाँ यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, बन सकते हैं, रिवीजन करने में आपके काम आएगा, तो रिवीजन भी करते रहिएगा। ओके, से कोर्स जो है मेरे द्वारा सिस्टमेटिक तरीके से पूरा करवाया जाएगा। लगभग जो है सभी टॉपिक जो है पूरे करवाए जाएंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं First Paper की। साहब First Paper में जो है कौन कौन से टॉपिक से कितने नंबर के क्वेश्चन आए थे, तो मैंने जब 2000 ये जो निकाला था 2018 के एग्जाम का पूरा एनालिसिस किया था पूरा पेपर का, और किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन बने थे ये मैंने देखा था, तो वो मैंने नोट कर रखा है, वही चीज़ आपको बताने वाला हूँ। तो जो पहला जो यूनिट फर्स्ट है टीचिंग एप्टीट्यूड, यहाँ से जो क्वेश्चन बने थे साहब फाइव क्वेश्चन बने थे, मतलब टेन मार्क्स का यहाँ पे एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, तो दस नंबर बने थे साहब यहाँ पे। इसकी भी आप अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। लगता है सरल लेकिन है सरल नहीं है। आप जो जहाँ पे सोच आपकी ख़त्म होती है यहाँ पे शुरू होती है, तो वहाँ पर आपको जाना है कि कैसे कैसे क्वेश्चन यहाँ पे बनेंगे। थ्योरेटिकल पार्ट भी पढ़ना था कि आपके जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाए। शोध अभिवृत्ति, इससे भी शोध से रिलेटेड जो है यहाँ से भी पांच क्वेश्चन बने थे, मतलब ये वाला पार्ट भी दस नंबर का पूछा गया था, टेन मार्क्स का। बोध से रिलेटेड यहाँ से गद्यांश पद्यांश है, लगता है कि ये सरल है लेकिन फिर भी इनकी प्रैक्टिस जरूरी है, बहुत ज़्यादा जरूरी है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस करोगे मतलब दो तीन दिन देना है हर एक टॉपिक को, तो आपको जो है अंदर से कॉन्फिडेंस आ जाएगा, किसी भी प्रकार का आ जाएगा, हम जो है उसको डील कर लेंगे। संप्रेषण से रिलेटेड भी क्वेश्चन बनेंगे, है ना, जन मीडिया संवाद, प्रभावी संप्रेषण एवं बाधाएं, ये सारे। तो ये संप्रेषण से रिलेटेड जो क्वेश्चन बने थे वो लगभग तीन क्वेश्चन बने थे, छः नंबर यहाँ से आएंगे। गणितीय तर्क एवं अभिवृत्ति, लगभग जो है ये वाला पार्ट मैथमेटिकल पार्ट है। यूनिट फाइव है, नोट कर लीजिएगा, आप नोट करते रहिएगा। युक्ति युक्ति रीजनिंग वाला है पार्ट है ये, रीजनिंग वाला है। रीजनिंग में मैंने भी हर तरह से रीजनिंग करी थी, टाइम दिया था मैंने इसमें। आंकड़ों की व्याख्या डीआई वाले क्वेश्चन, अगर यहाँ से जो क्वेश्चन बनते तो डायरेक्टर हो सकता है कि डायरेक्टर सात आठ नंबर तो यहीं से यही वाला टॉपिक दे जाएगा कि भैया एक आपकी बार चार्ट आ गया, पाई चार्ट आ गया, टेबल चार्ट आ गया, रेखा चार्ट आ गया, चार क्वेश्चन बनते एक ही में आठ दस नंबर आठ दस नंबर एक ही से उसी से कंप्लीट हो जाएंगे आपकी। तो प्रैक्टिस अच्छे से कीजिएगा, टाइम का यूटिलाइजेशन करना वहाँ पर, टाइम आपको वहाँ पर कम मिलेगा, क्योंकि इस पे फर्स्ट पेपर में सबसे बड़ी दिक्कत रहती है टाइम की। जिन्होंने पेपर दिया होगा उनको पता होगा कि कैसे टाइम जो है वहाँ पर फास्ट हो जाता है। तो यहाँ पर टाइमिंग का, टाइमिंग के लिए क्या है, टाइमिंग के लिए इसमें शार्ट ट्रिक से जो भी देखना हो, प्रैक्टिस रहेगी तो आप कर लोगे। ऐसा नहीं कि वहाँ पर कोई रीजनिंग का क्वेश्चन आ जाए और आप जो है टाइम वेस्ट करो, है ना। फिर भी इनको करने का एक और तरीका होता है कि पहले सारे देख लो, जिसमें ज़्यादा टाइम लग रहा है उसको क्विट कर दो, उसको लास्ट में देख लो। और मेरे फर्स्ट टाइम में सेट नहीं होने का कारण यह था कि मेरे एक डीआई वाला क्वेश्चन जो है छूट गया था साहब, चार नंबर का, चार क्वेश्चन वाला, चार दूना आठ नंबर तो ऐसे ही छूट गए थे, क्योंकि टाइमिंग का टाइमिंग कम हो गया था। तो अच्छे से गणित वाला पार्ट जो जो हम हमारी जो कमियां रह गई वो आपको बता रहे हैं कि यहाँ से इन चीज़ों को आप अच्छे से कर लेना। अब यहाँ पर बात करें इस वाले जो है, इस वाले यूनिट को अच्छे से करना आप। यहाँ पर मेमोरी बेस्ड है, कंप्यूटर से रिलेटेड सारी चीज़ें हैं, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है, प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी आपको। मतलब पचास क्वेश्चन में से चालीस बयालीस क्वेश्चन अगर आपके आ रहे हैं तो फिर तो आप लीड ले रहे हो अच्छे से सेकंड पेपर के लिए। लोक विकास और पर्यावरण, लोक विकास और पर्यावरण, इसमें से जो क्वेश्चन अभी जो बता रहा था मैं, इसमें से कितने क्वेश्चन बने थे फर्स्ट सेकंड इसके लिए फिफ्थ, फिफ्थ सिक्स्थ और सेवन्थ यूनिट है, इनमें से जो थर्टीन क्वेश्चन बने थे इन तीनों तीनों यूनिट से, मतलब ट्वेंटी सिक्स मार्क्स तो यहीं से आप कंप्लीट कर लोगे साहब, ट्वेंटी सिक्स मार्क्स लगभग। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, इससे जो क्वेश्चन बने थे साहब सात क्वेश्चन बने थे, कितने सेवन, और कितने सेवन क्वेश्चन तो फोर्टीन मार्क्स यहाँ से हो रहे हैं, फोर्टीन मार्क्स यहाँ से हो रहे हैं। लोक विकास और पर्यावरण, यहाँ से जो क्वेश्चन बने थे लगभग सात क्वेश्चन बने थे, तो चौदह नंबर का ये था सर, फोर्टीन मार्क्स ये। अच्छे से कंप्लीट कीजिएगा ये सारी चीज़ें। हायर एजुकेशन के क्वेश्चन जो हैं वो बने थे शायद छः क्वेश्चन बने थे, सिक्स क्वेश्चन यहाँ से बने थे, सिक्स क्वेश्चन, सिक्स क्वेश्चन। तो पुराने पेपर आप एनालिसिस कर सकते हो और देख सकते हो, वैसे आप खुद भी देख सकते हो कि यार किस किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन, सिक्स क्वेश्चन यहाँ से बने थे तो ट्वेल्व मार्क्स यहाँ से। मैं तो ये कहता हूँ कि हर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कोई टॉपिक ऐसा नहीं कि कोई यूनिट छोड़ दे अपन। हर टॉपिक को पूरे दिल से करना, शिद्दत से करना, सिलेक्शन हो जाएगा। इंटरेस्ट से करना, ऐसा नहीं पढ़ाई आपको बोझ नहीं लगे, बस ये समझ लेना। पढ़ाई में आपको इंटरेस्ट आए, हायर एजुकेशन पढ़ रहा है तो इस तरीके से पढ़ना है कि यार हमें नॉलेज हो रहा है कि हायर एजुकेशन में क्या क्या चीज़ें हो रही है यार, क्या क्या घटनाएँ घटित हो रही है। जब आप इन्वायरमेंट का टॉपिक पढ़ो तो ऐसा लगे आपको कि यार इन्वायरमेंट में क्या क्या चीज़ें हो रही है, उसके अंदर बिल्कुल डीपली अच्छे से पढ़ना, फिर उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करना। कंप्यूटर की जब बात करें तो ये तो सब सामान्य जीवन से रिलेटेड है, तो उस शिद्दत से पढ़ना कि यार कंप्यूटर में क्या क्या चीज़ें होती हैं। जब आप इस तरीके से सोचने लग जाओगे तो आपको पढ़ाई में अच्छा मन लगेगा और आप अच्छे से चीज़ें कर पाओगे। जब आप टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ाओगे तो आप एक शिक्षक की तरह सोचना कि हाँ मैं शिक्षक हूँ और मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, तो मेरे को किन किन बातों का ध्यान रखना, मेरे को इस फील्ड में जाना है, टीचिंग फील्ड में जाना है, क्या चीज़ें सही है क्या गलत है, क्या मैं जो सोचता हूँ बच्चों के बारे में क्या वो सही था क्या। आपकी बहुत सारी चीज़ें जो हैं ओपन हो जाएगी, खुल जाएगी, दिमाग खुल जाएगा आपका कि अच्छा ये चीज़ें हैं। अपन सोचना है बच्चों को दंड देना चाहिए, नहीं देना चाहिए, क्या करना चाहिए, तो वहाँ पर आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी कि नहीं देना चाहिए, क्यों क्यों नहीं देना चाहिए, क्या का क्या प्रभाव पड़ सकते हैं उस बच्चे पर। बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, मज़ेदार चीज़ें हैं, हर चीज़, मतलब ये तो First Paper तो बड़ा मज़ेदार है ये। तो यहाँ से आपको जो कितने नंबर कवर करना है, आपको यहाँ से नंबर कवर करना है आपका जो है पचास क्वेश्चन आएंगे इसमें, पचास क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन, और पचास क्वेश्चन अगर आ रहे हैं आपके, और यहाँ पर जो आपके जो है अगर फोर्टी फाइव, फोर्टी से फोर्टी फाइव क्वेश्चन सही है, बहुत बड़ी लीड ले लोगे आप। लेकिन इसके लिए प्रैक्टिस भी उतनी ज़्यादा करनी पड़ेगी वैसे। तो मेरा जो मानना है कि अगर आप जो है इतने भी, इतनी भी लीड ले लेते हो तो फिर सब्जेक्ट में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सब्जेक्ट में, सब्जेक्ट में जो कितने क्वेश्चन आएंगे, सौ क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे। और सब्जेक्ट में आप सिक्सटी क्वेश्चन भी कंप्लीट करते हो, सिक्सटी क्वेश्चन, और यहाँ पर अगर आप फोर्टी क्वेश्चन कर रहे हो, हंड्रेड क्वेश्चन आ रहे हैं, हंड्रेड क्वेश्चन, टू हंड्रेड मार्क्स बन रहे हैं, और टू हंड्रेड मार्क्स में अनरिजर्वड में आपका सेट कंप्लीट हो रहा है। अब इसमें थोड़ा प्लस माइनस आपके हिसाब से कर लेना चाहो तो कि एक दो नंबर यहाँ कम करोगे, जितना कम यहाँ पे करोगे इतना यहाँ पे बढ़ाना पड़ेगा सब्जेक्ट में आपको, बस ये चीज़ें हैं। इतना अगर आपने कवर कर लिया, टोटल थ्री हंड्रेड रहेंगे और थ्री हंड्रेड में से आपको कवर करना है, आपको कैसे क्या करना है। ओके, तो सभी को मेरी तरफ से अग्रिम बधाई, शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक। जो भी साथी Chemical Science में जुड़ना चाहते हैं, जितना जल्दी जुड़े उतना बढ़िया है, लेट ना हो। ओके, जो जुड़ना चाहते हैं वो एप्लीकेशन पर जाके कोर्स ले लीजिएगा और मुझे WhatsApp कर दीजिएगा, सूचना दे दीजिएगा, मैं ब्रॉडकास्ट ग्रुप में जोड़ दूंगा और अच्छे से सिस्टमेटिक तरीके से एमपी सेट की तैयारी करेंगे और सिलेक्शन लेके रहेंगे। ठीक है साथियों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।